दोस्तों, यह है दुनिया की पहली फ्लाइंग कार जिसमें BMW का इंजन इनबिल्ट है। यह जो देख रहे हैं, ये कोई साइंस फिक्शन मूवी का सीन नहीं है, ये रियलिटी है। ये दुनिया की पहली ऐसी फ्लाइंग कार है जिसने इंटरसिटी फ्लाइट कंप्लीट करी है। इस एयर कार को बनाया है स्लोवाकिया की एक कंपनी क्लेन विजन ने। क्लेन विजन कंपनी के फाउंडर और सीईओ हैं प्रोफेसर स्टीफन क्लेइन और इसके को फाउंडर और एडवाइजर हैं एंटोन जाजेक। वैसे तो दुनिया की पहली फ्लाइंग कार की बात करें या फिर आप सर्च करके देखें तो सैकड़ों कंपनियां यह क्लेम करती हैं कि हमने दुनिया की पहली फ्लाइंग कार बना ली है, लेकिन क्या वह एक्चुअल में दुनिया की पहली फ्लाइंग कार है? क्या प्रैक्टिकली वह एक निश्चित डिस्टेंस कवर करी है? शायद नहीं है। लेकिन क्लेन विजन ने जो एयर कार बनाई है, पहली बार यह देखा गया है कि यह फ्लाइंग कार एक सिटी से दूसरी सिटी तक एक पूरी जर्नी कवर करी है, वो भी 80 किलोमीटर की, और यह फ्लाइट थी 35 मिनट की। इसको उड़ाने वाले और कोई नहीं, कंपनी के फाउंडर Stefan Klein थे। इसलिए इस एयर कार को कहा जा रहा है कि ये एक्चुअल में दुनिया की पहली फ्लाइंग कार है, क्योंकि इसने प्रॉपरली फंक्शन करके दिखाया है। यह एयर कार लगभग तीन मिनट में ट्रांसफ़र होकर एक स्पोर्ट कार बन जाती है। हवा में यह कार दो लोगों को कैरी करके 180 किलोमीटर प्रति घंटा की रफ्तार से उड़ सकती है। इसमें 160 हॉर्स पावर BMW engine fit किया गया है। तो क्या बहुत ही जल्द इस एयर कार से जो आम आदमी है वो हवा में उड़ सकेगा? तो मैं कहूँगा बिल्कुल नहीं, ये आम आदमी के लिए बिल्कुल नहीं है। यह एक ऐसी फ्लाइंग कार नहीं है जो भविष्य में आम आदमी भी यूज कर पाएगा, क्योंकि एरोप्लेन की तरह इसको भी टेक ऑफ करने के लिए चाहिए एयर स्ट्रिप और लैंडिंग करने के लिए भी यहाँ पर इसको एयर स्ट्रिप चाहिए ही होगी। तो फाइनली इस फ्लाइंग कार को फ्लाइंग करने के लिए एक एयरपोर्ट चाहिए होगा। अगर भविष्य में फ्लाइंग कार इसके जैसी होगी तो छोटे-छोटे बहुत सारे एयरपोर्ट बनाने होंगे, जो कि बहुत बड़ा चैलेंजिंग मिशन होगा। और यदि एयरपोर्ट बन भी जाते हैं तो एयरपोर्ट में बहुत भीड़ होगी, वहाँ पर एक्सीडेंट होने के चांसेस बहुत ज़्यादा हाई हो जाएंगे। तो इसलिए अभी आम आदमी के लिए फ्लाइंग कार में उड़ने का सपना इससे नहीं पूरा होने वाला है। तो देखिए, एक्चुअली में फ्लाइंग कार का नाम सुनते ही हम ऐसा सोचते हैं कि एक फ्लाइंग कार है, रोड पर चल रही है और हम जब चाहें उसे हवा में वर्टिकली उड़ा दें, वर्टिकली लैंड करा लें। तो फिलहाल अभी तक ऐसा कोई फ्लाइंग कार नहीं बना है। यह एक फ्यूचर फ्लाइंग कार का ड्रीम प्रोजेक्ट का कॉन्सेप्ट है। ये जो कॉन्सेप्ट है वी टी एल ए यानी कि vertically take off and landing का बेसिक कॉन्सेप्ट है, जिसका इस्तेमाल फाइव फाइटर प्लेन में किया गया है। फाइव प्लेन वर्टिकली टेक ऑफ भी कर सकता है और वर्टिकली लैंडिंग भी कर सकता है। तो इसी कॉन्सेप्ट पर आधारित होगा फ्यूचर फ्लाइंग कार का ड्रीम प्रोजेक्ट। इसके बाद एक आम आदमी भी हवा में फ्लाई कर सकता है। तो दोस्तों, क्या भारत में भी फ्लाइंग कार बनाया जा सकता है? तो जी हाँ, भारत में भी इस तरह के फ्लाइंग कार जल्द ही बनने जा रहे हैं। नीदरलैंड की एक कंपनी है, इसने गुजरात के साथ एक एमओयू साइन किया था 2020 में। उस एमओयू में कहा गया था कि 2021-22 के आसपास PALV यानी कि पालवी फ्लाइंग कार की मैन्युफैक्चरिंग गुजरात में शुरू करेंगे। लेकिन कोरोना पेंडेमिक की वजह से प्लान डिले हो गया, मगर आने वाले समय में इस तरह के फ्लाइंग कार भारत में भी बनने शुरू हो जाएंगे। तो दोस्तों, आज के लिए इस वीडियो में इतना ही। Thanks for watching and please don't forget to subscribe this channel.